वेस्तीज हेल्थ एन वेल्थ चैनल में मैं कांचन ठोमरे आप सभी का स्वागत करती हूँ एक सीरीज चल रही है जहां पे आपको बीमारी और सप्लिमेंट इसका कॉम्बिनेशन में बता रही हूँ पहले तो मैं हर वीडियो में दो चीजों पे बात कर रही हूँ पहली बात तो है कि VWS यानि Vestige Wellness Symposium क्यों अटेंड करना है और कितना जरूरी है तो हर एक वेस्तीजन ने जो वेस्तीजन है जो भी वेस्तीज की डिस्रिब्योटर है इन्हों ने वेस्तीज का जो प्रोग्राम है Vestige Wellness Symposium उसे VWS कहते है तो यह अपने अटेंड करना अनिवार यह है दो दिन का प्रोग्राम रहता है शांदार प्रोपर्टी में रहता है Vestige बहुत ही बढ़िया माहूल में यह ट्रेनिंग लेते है अच्छी प्रोपर्टी में होता है अच्छी होटल में होता है इसके लिए फीज भी होती है और वहाँ पे Vestige के ट्रेनर हमें एक हेल्थ कोच बनाने में मदद करते है और यह ट्रेनिंग में आप छोटी छोटी चीजे सीखते हो जो आपको कहीं भी सिखाई नहीं जाती आप सायंस के ग्रेजुट नहीं है आपके अनटॉमी में कोई भी पढ़ाई नहीं है तो यह आप कभी सीख नहीं सकते लेकिन जब आप VWS अटेंड करते है तब Vestige ट्रेनर इतनी इतनी आपकी क्यार करती है कि वो सिखा कर छोड़ते है तो यह VWS आप जरूर अटेंड करो अगर Vestige में काम करना है तो हमारे प्राइम प्रोडक्ट है हेल्थ सप्लिमेंट तो हेल्थ सप्लिमेंट के हमारे पास 40 से 50 हेल्थ सप्लिमेंट है और उसके उपर काम करने के लिए अगर हमें ट्रेनर इतने आते हैं सिर्फ सी नहीं बताते हैं तो बहुत सारी चीजें सिकाते हैं मिस एक बीमारी को पोषण से कैसे थीक करना है इसका नॉलेज हमें मिलता है हमारे family की health कैसे अच्छी रहे है न हमारे team की team में जितने भी लोग हैं उनको आप कैसे guide करें उनको आप कैसे educate करें उनको कैसे health supplement में आप support करें इसके लिए VWS अटेंड करना बहुत जरूरी है तो आप अपने applying से बात कर लीजिए अपने senior से बात कर लीजिए और ये program आप जरूर return कीजिए अभी आज का topic है कि hyper acidity एक ऐसी बात है कि आप देखो कि जहां पर भी आप जाओगे आपको acidity से जो गरस्त लोग है वो आपको बिल्कुल मिलेंगे देखो हमारी body का जो pH है वो neutral होना चाहिए या उसका जुकाव जो है वो alkaline की तरफ होना चाहिए लेकिन आज के दिन में आप देखोगे तो हमारी body acidic होते जा रही है और इसी के वजह से hyper acidity जैसी समस्या आपको हर जगह पे दिखाई देती है तो उसके लिए आपने कौन से supplement suggest करने है एक वेस्टीजियन हो और कोई hyper acidity के लिए आपके पास supplement की जानकारी ले रहा हो उसको supplement लेने है तो आप उसको suggest करें पहला supplement comboitics पहला supplement है जो hyper acidity के लिए उसको help करेगा दूसरा है tox clean ये आयुशांते का supplement है ये उसकी पेट को साफ रखेगा तीसरा supplement है spirulina जो multi vitamin, multi mineral इसके साथ इसमें protease भी है और इसके साथ आमला और aloe vera इस 5 product supplement का combination अगर आप hyper acidity के लिए देते हो तो आपको जरूर result मिलेगा बहुत बहतरीन result उससे मिलेगा और आप भी खुश हो जाओगे और लेने वाले की तकलीप दूर हो जाएगी तो comboitex यह पहला supplement then toxclean इसके अलवा spirulina और इसके साथ आमला और तो यह combination आप दीजिए dosage कैसे रहेंगे तो यह तो सारे supplement है यह कोई भी दवाई नहीं है यह कोई भी steroid नहीं है तो ना तो यह दवाई है ना तो यह steroid है तो क्या होगा क्या आप कहोगे कि दो दिन में result आएगा क्या दस दिन में result आएगा तो इसका जवाब मैं यहाँ पे नहीं दे सकती क्योंकि हर एक की body अलग है लेकिन supplement आपको minimum 3 से 6 मैने लेने बहुत ज़ादा जरूरी है है ना ताकि आपको अच्छे result मिले और कितने लेने हैं तो minimum 2 maximum 4 आप दिन में कभी भी ले सकते है क्योंकि supplement यानि portion जो portion आपके शरीर को कम पड़ा है जो deficiency आ गई है और इसके वजह से बीमारी बढ़ गई है तो ये बीमारी को ठीक करने के लिए अगर आप portion देते हो तो बीमारी भी portion के वजह से ठीक हो जाएगी तो probiotics एक ऐसा supplement है कि जिसमें prebiotics and probiotics capsule in capsule ऐसा supplement है शांदार supplement है इसमें इतने सारे ingredients है कि जब आप ये purchase करोगे या कोई आपको recommend कर रहा है मेरे video के जरीए तो जब आप ले लोगे तो आप bottle के उपर जरूर देखना आपको पता चलेगा कि कितने सारे vitamin minerals इसमें आपको मिलेंगे और इसकी वज़ह से आपको आपकी तबियत जो है आपकी hyper acidity है उसमें आपको राहत मिलने के लिए फाइदा होगा दूसरा tox clean ये आयोशांतिक का पूरा complete ayurvedic ingredient होने वाला ये supplement है spirulina दुनिया का सबसे बहतरीन food जिसको super food का दरजा दिया गया है दुनिया में और amla aloe vera ये ऐसे ingredient है जो आपके hyper acidity में आपको help करेंगे तो dosage मैंने बताए कब लेना है मैंने बताया कौन से supplement लेने है मैंने बताया और ये supplement है ना कि दवाई है ना कि steroid है तो आपको सबर भी रखना पड़ेगा आपको जितने बताए है दो दो अगर आप परेशान हो तो आपको minimum 2, maximum 4 अगर जिसको कुछ भी नहीं है उसको स्वस्थ रहना है तो उसने दो लिया तो चलेगा लेकिन आपको पता है कि आपकी acidity की severity कितनी है उसके हिसाब से आपको maximum 4 लेना है और आप ये कभी भी ले सकते है खाने के बाद भी ले सकते है इसके लिए कोई भी restrictions नहीं है तो आशा है ये वीडियो आप जादा से जादा लोगों को share करें अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ये वीडियो like भी कर सकते हो शेयर भी कर सकते हो और आप चैनल को subscribe भी कर सकते हो तो यहाँ पर ऐसे बीमारी और उसके लिए combinations में बताने जा रही हूँ वो उसी शरिंखला में ये चोहत्था वीडियो है इसके पहले भी हमने osteoarthritis, rheumatide arthritis, osteoporosis और आज का वीडियो जो है वो हमने hyperacidity के लिए बनाया है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप ये वीडियो पहुँचाए ये जो supplement का combination बताया है ये मैंने वैशाली बाली जी से confirm किया हुआ है तो कोई मेरा मन गड़त supplement का combination मैं hyperacidity के लिए नहीं बता रही हूँ और अगर आपको ये supplement चाहिए तो आप call भी कर सकते हो और इसके साथ order भी आप कर सकते हो तो आपको ये supplement कुरियर से पहुचाए जाएंगे और इसके साथ जो business जुड़ा हुआ है उसकी जानकारी जो भी वीडियो मेरा ये वीडियो आपके साथ share करेगा उससे आप ले सकते हो तो with this thank you so much बहुत बहुत शुक्रिया आखिर तक वीडियो देखने के लिए